सभी को जोहार। आज का वीडियो में हम लोग देखेंगे इस तरह के सवाल जो परसेंटेज चैप्टर से है और ये काफी लेटेस्ट क्वेश्चन है, 2022 में पूछा जा चुका है और इस प्रकार के सवाल आगे भी पूछे जाएंगे। तो देखते हैं इस सवाल को हम किस तरीके से बना सकते हैं। बेसिक से बत, बेसिक से एक बार देख लेंगे और फिर इसको शॉर्ट टेक्निक से हम बनाएंगे ताकि हम आसानी से इसको बना पाए कम समय में। ठीक है, तो एक बार पढ़ लेते हैं लिखा क्या है। लिखा हुआ है राम के पास जितना धन था उसका साढ़े बारह परसेंट खो गया और शेष धन का पचहत्तर परसेंट खर्च करने के बाद उसके पास 630 रुपया शेष बचते हैं। तो राम के पास शुरू में कितना रुपया था वो बता दीजिए। बस ये सवाल था। काफी आसान सवाल है और ये 2022 में बहुत सारे सवाल पूछे गए। एक सवाल ये है, दूसरा सवाल मैं आपको होमवर्क के रूप में दूंगा, आप कमेंट सेक्शन में इसका बता दीजिएगा। देखिए कितना प्यारा सा सवाल है, लेकिन सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है इस जगह पे। इस जगह पे बच्चे हमेशा फंसते हैं क्योंकि इस प्रकार के फ्रैक्शन में या दस डेसिमल नंबर पे कोई परसेंटेज वैल्यू रहता है तो इसको सॉल्व करना उनके लिए दिक्कत होता है। ठीक है, तो सबसे पहला तरीका देख लीजिए। बोला राम के पास जितना धन था उसका साढ़े बारह परसेंट खो गया और शेष धन का पचहत्तर परसेंट खर्च करने के बाद उनके पास 630 रुपया बचता है। सीधा सीधा बोल दिया। तो बोला राम के पास शुरू में कितने रुपये थे प्लीज बता दीजिए। सिंपल सा बात है, आपको एकदम शॉर्ट तरीका बता दे रहा हूं और उसी तरीके से इसके बाद वाला को करिएगा। आप चाहे तो एक्स मानिए, आप चाहे चाहे तो 100 मानिए, आप चाहे तो कुछ भी मान सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप ऐसे मान लीजिए, ऐसा कीजिए कि यहाँ पे साढ़े बारह परसेंट जो लिखा है ना, इसको थोड़ा सा सुधार दीजिए। साढ़े बारह परसेंट का मतलब होता है पच्चीस बटा दो और पच्चीस बटा दो का मतलब होता है एक बटा आठ। यही होता है एक बटा आठ फ्रैक्शन होता है। पच्चीस बटा दो का मतलब पच्चीस बटा दो और इनटू में एक सौ, यानी कि इसको मैं फ्रैक्शन में तोड़ दिया। जैसे बीस परसेंट को हम लोग एक बटा पांच लिखते हैं ना, उसी तरह ये साढ़े बारह परसेंट को हम एक बटा आठ लिखते हैं और कुछ नहीं लिखते। यानी कि अगर उनके पास टोटल आठ था तो एक खो गया, ये खो गया बोला है सवाल में, और एक ठो दिया हुआ है पचहत्तर परसेंट, यानी कि ये जो पचहत्तर परसेंट है इसका मतलब हम लोग समझते हैं तीन बटा चार, तीन बटा चार। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, एकदम डायरेक्ट कहानी, सीधा सीधा शॉर्ट में ही बता रहा हूं, टाइम नहीं लगाऊंगा। जैसे सौ रुपया मान लीजिए उनके पास शुरू में था, सौ रुपया का एक बटा आठ हिस्सा खो गया तो बचा कितना, तो एक में से मतलब आठ में से एक खो गया तो बचा सात।
तो सात बटा आठ बचा हुआ है। अब फिर बोला ये जो बचा हुआ शेष हिस्सा है उसका पचहत्तर परसेंट खर्चा करने के बाद उसके पास इतना बचेगा, यानी कि चार रुपया में तीन रुपया उसने फिर खर्चा किया, क्योंकि पचहत्तर परसेंट उसने खर्चा किया है ना, तो यानी कि चार रुपया उनके पास था तो तीन रुपया खर्चा किया, तो फिर बचा कितना, एक, एक बचा चार में से, तो यहाँ पे बचा हुआ है एक बटा चार। अब इसी का मान आपको दे रखा है 630 के रूप में, और सवाल में बोला राम के पास शुरू में कितना रुपया था, हमने तो 100 माना था, तो 100 बराबर ही हमें ठप्पा लगा देना है, बस इतना काम कर देना है और कुछ नहीं लिखना। अब आराम से काटेंगे, 100 और 100 ऐसे ही कट जाएगा, सात नौ बार में ऐसे ही कट जाएगा, और इनको इनको गुना करेंगे तो ये 32 गुना 90 हो जाएगा, और जैसे गुना करेंगे नौ दुगने अट्ठारह, नौ तिया अट्ठाईस और एक शून्य, यानी कि हमारे पास ऑप्शन के रूप में दिखाई दे रहा है बी, यानी बी हमारा सही आंसर होगा। मेरे ख्याल से आप समझ गए। ऐसा अगर नहीं करेंगे तो और भी एक तरीका है, देखिए कैसे। जैसे आपको लिखा हुआ है कि साढ़े बारह परसेंट, साढ़े बारह परसेंट का मतलब एक बटा आठ लिखा हुआ था, एक बटा आठ, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा उनके पास शुरुआत में आय कितना था और बचा कितना है, बस इतना ही लिखना है और कुछ नहीं लिखना। तो आप बोलोगे अगर शुरू में आठ रुपया था तो खो गया एक रुपया, तो बचा हुआ था सात रुपया। फिर बोला तीन बटा चार हिस्सा अर्थात पचहत्तर परसेंट उसने फिर खर्चा किया बचा हुआ पार्ट में से, इसका मतलब अगर उसके पास चार रुपया बचा था तो तीन रुपया उसने खर्चा किया तो एक रुपया बचेगा, मतलब चार रुपया उसने, ए, उनके पास था तो एक रुपया उसने फिर, सॉरी तीन रुपया फिर उसने खर्चा किया तो एक रुपया फिर बचा, बस खत्म। इधर हम गुना करेंगे तो आय उनके पास आ जाएगा और इधर हम गुना करेंगे तो ये बचत जो है उनके पास आ जाएगा। तो ये जो सात है उस सात का मान आपको दिया है तिरसठ रुपया और ये जो बत्तीस है उस बत्तीस का सवाल आपको पूछा जा रहा है, बस इतना ही करना है। तो सात नौवा तिरसठ, और जब मैं नौ से इनको डिवाइड मल्टीप्लाई करूंगा तो ये वही आ जाएगा दो हजार आठ सौ अस्सी के रूप में। तो मेरे ख्याल से आप समझ गए, ये बेस्ट तरीका है, एक्स मान के कीजिए। और भी तरीका है, और भी तरीका हो सकता है, लेकिन सबसे बढ़िया तरीका तो यही है। आप चाहे तो ऐसा कर सकते हैं, दिखा देता हूं आपको, है ना, ऐसे कर सकते हैं। आपको दिखाई दे रहा होगा कि एक बटा आठ एक ठो दिया है और आपको दे रखा है तीन बटा चार। ये जो फ्रैक्शन वैल्यू है उसका जो हर है उस हर को गुना कर लीजिए, या फिर गुना नहीं करना चाहते हैं तो कुछ और भी तरीके से कर सकते थे, एलसीएम ले सकते थे। मैं कहता हूं इनको गुना ही कर दीजिए। अगर आपने इन दोनों को गुना किया तो टोटल जो इनके पास शुरुआत में जो आय था वो आ जाएगा। ये मान लीजिए कि इन दोनों का गुणनफल है, इसको हम बोलेंगे आय।
अब सवाल में बोला इसमें से एक बटा आठ हिस्सा, ये देखिए मतलब साढ़े बारह परसेंट, एक बटा आठ हिस्सा खो गया, मतलब खो गया मतलब चार रुपया खोया होगा, क्योंकि बत्तीस का एक बटा आठ चार होता है, तो चार रुपया खो गया, तो अभी कितना बचा हुआ है, अट्ठाईस रुपया। ये जो अट्ठाईस रुपया बचा हुआ है उसका फिर उसने खर्चा किया कितना, तीन बटा चार हिस्सा, तीन बटा चार मतलब चार साते और सात तिया, यानी कि इक्कीस रुपया उसने फिर खर्चा किया। इक्कीस रुपया खर्चा किया तो कितना बचा, तो आप बोलेंगे अट्ठाईस में से इक्कीस खर्चा हुआ तो सात बचा है, तो ये जो सात है उसी का मान आपको दिया है तीन सौ तीस रुपये, मतलब छह सौ तीस रुपया। और हमें सवाल में बोला प्लीज वो मूलधन तो बताइए, मतलब शुरुआत में जो धन था वो बताइए, तो बत्तीस बराबर फिर से ठप्पा लगाएंगे। आप चाहे तो ऐसे कर सकते हैं, ऐसे कर सकते हैं, ऐसे कर सकते हैं, आपकी मर्जी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर ऐसा नहीं करना चाहते हैं तो आप एक और तरीके से भी कर सकते हैं एक लाइन में। कौन सा तरीका, तो इस तरीके से हम और भी तरीके से कर सकते हैं, अर्थात इस तरीका को बहुत कोई फॉलो करता है। मान लीजिए उसके पास आय था शुरुआत में या धन था शुरुआत में एक्स, तो धन था शुरुआत में एक्स, तो उसका कितना खो गया, साढ़े बारह परसेंट, साढ़े बारह परसेंट खो गया, इसका मतलब एक बटा आठ खो गया, तो सात बटा आठ बचा हुआ है। ये जो बचा हुआ है उसका फिर पचहत्तर परसेंट खर्चा किया, पचहत्तर परसेंट मतलब पचहत्तर मतलब तीन बटा चार, तो तीन बटा चार खर्चा किया तो पच्चीस बटा सौ जो है, है ना, पच्चीस बटा सौ का मतलब पच्चीस का बचत हो गया, तो पच्चीस मतलब एक बटा चार अभी बचा हुआ है। और क्वेश्चन बोलता है नहीं तीन सौ मतलब छह सौ तीस रुपया बचा हुआ है, तो इनको सॉल्व करेंगे तो एक्स का मान फिर से वही आएगा दो हजार आठ सौ अस्सी रुपया के रूप में। बस यही था तरीका, वही है, सेम ही है, लेकिन वो जो डिजाइन है, ये जो तरीका मतलब रिप्रेजेंट करने का जो तरीका है, दिखाने का तरीका है, वो अलग-अलग है, बाकी सेम ही है। ठीक है, मेरे ख्याल से आप समझ गए। इस सवाल का आंसर आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, बिल्कुल सेम है। व्यक्ति के पास कुछ मौजूद धनराशि थी, बीस परसेंट खो गया, शेष का इतना परसेंट फिर खर्चा किया, लास्ट में इतना बचा, तो शुरुआत में कितना धनराशि था बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। सभी को जोहार।